हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बहुत ही बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। Rashmi Rawat vlogs में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ sequin saree के लिए कुछ टिप्स। अगर आप sequin saree पहनना चाहती हैं तो उसके लिए मैं आपके साथ कुछ अच्छे अच्छे जो टिप्स शेयर करूँगी कि क्या-क्या गलतियाँ आपको नहीं करनी है और किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। sequin saree आजकल काफ़ी ट्रेंड में चल रही है। अगर आप भी डिफरेंट लुक चाहती हैं तो आपको sequin saree का एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन मिल जाएगा, क्योंकि sequin saree कुछ डिफरेंट सा लुक देती है। तो आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है जिससे कि आपसे फैशन मिस्टेक ना हो, तो वो मैं आपको बताती हूँ, जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात आती है ब्लाउज़ की। ब्लाउज़ आप हमेशा थोड़ा-सा सोच समझ कर ही पहने, क्योंकि इसके साथ सिंपल कॉटन का या सिंथेटिक ब्लाउज़ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा और इस वो बिल्कुल मतलब मिसमैच सा हो जाएगा। तो इसलिए आपको थोड़ा-सा अच्छा अट्रैक्टिव सा ब्लाउज़ बनाना है। अगर आप ज़्यादा स्लीवलेस पहनती हैं तो कोशिश कीजिए कि आप स्लीवलेस ब्लाउज़ ही पहनें, क्योंकि इसके साथ स्लीवलेस और sequence का ब्लाउज़ ही काफ़ी अच्छा लगता है और वो काफ़ी इसके साथ परफेक्ट लुक भी देता है। तो इसलिए आपको sequin saree के साथ sequence ब्लाउज़ ही ट्राई करना चाहिए। तो अब बात करते हैं ज्वेलरी की। sequin saree के साथ आपको हैवी ज्वेलरी बिल्कुल भी नहीं पहननी है। ऐसा इसलिए क्योंकि ये आपको ओवर रेडी बना देगा। sequin saree काफ़ी स्टाइलिश होती है, इसलिए इसके साथ ज्वेलरी की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन अगर आप फिर भी ज्वेलरी पहनना चाहती हैं तो स्टोन या पर्ल की ज्वेलरी आपको कैरी करनी चाहिए। स्टोन और पर्ल ज्वेलरी काफ़ी लाइट होती है, तो ये काफ़ी अच्छा लुक भी देती है और sequin saree के साथ मैच भी हो जाती है। साथ ही अगर आप ज्वेलरी में नेकलेस पहन रही हैं तो आपको इयररिंग्स नहीं पहननी चाहिए, इससे भी आपका लुक काफ़ी अच्छा लगेगा। तो अब बात करते हैं मेकअप की। अगर आप sequin saree कैरी कर रही हैं तो आपको इसके साथ कम से कम मेकअप करना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि sequin saree काफ़ी ब्राइट होती है, जिसके साथ आपको डार्क मेकअप तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, ओवर लगेगा। तो आपको लाइट मेकअप करना है, लाइट सी लिपस्टिक लगानी है और लाइट कलर की लिपस्टिक आपको काफ़ी एलिगेंट लुक देगी। तो आपको कोशिश करनी है कि लाइट कलर की लिपस्टिक आप इसके साथ करें और कम से कम मेकअप ट्राई कीजिए। तो अब बात करते हैं हेयर स्टाइल की, कि आप इसके साथ कैसा हेयर स्टाइल रखें। आपके साड़ी के लुक के लिए हेयर स्टाइल भी बहुत मायने रखता है, तो हेयर स्टाइल को बिल्कुल भी कम नहीं समझना चाहिए, मतलब उसे हल्के में नहीं लेना है, हेयर स्टाइल पे भी पूरा ध्यान देना है। तो इसके लिए आपको इस साड़ी के साथ बन या कर्ल लॉक्स, स्ट्रेट हेयर ही रखने चाहिए। हालाँकि सबसे ज़्यादा जो साड़ी के साथ मैच करता है वो है स्ट्रेट हेयर। स्ट्रेट हेयर बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं और एलिगेंट लुक देते हैं, तो इसके लिए आपको स्ट्रेट हेयर पे ज़्यादा जाना चाहिए। और इसके साथ बिल्कुल पोनी टेल या चोटी तो बिल्कुल भी नहीं करनी है, जो कि sequin saree के साथ बिल्कुल भी मैच नहीं करेगा।
और अब लास्ट में बात करती हूँ मैं ये श्रग या जैकेट की। आजकल श्रग या जैकेट का भी फैशन चल रहा है ट्रेंड में, मगर वो sequence saree के साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। sequence saree के साथ स्लीवलेस ब्लाउज ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये कुछ बातें थी जो मैंने आपके साथ शेयर की, जो आपको ध्यान में रखनी है। और अगर आप sequence saree पहनती हैं और उसके बाद ये सब टिप्स आप थोड़ा सा ध्यान में रख लेती हैं तो आपका लुक बहुत ही अच्छा लगने वाला है और पार्टी में आप छा जाने वाली हैं। तो आपको मेरी ये प्यारे प्यारे टिप्स कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और पसंद आए हैं तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलती हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।